अब पाकिस्तान में कपल तो कुछ कर नहीं पाते क्योंकि वहाँ पर कट्टरपंती और जिहादी लोग इतने भरे पड़े हैं कि वहाँ पर अगर कपल कुछ सरयाम कर दें या फिर छुपके कर दें और उन्हें कोई देख ले तो उन्हें वहीं पर मार देते हैं तो कपल ने सोचा हम गहीं बाहर कुछ नहीं कर पाते रूम में नहीं कर पाते चलो विमान को चुना जाए जी हाँ पाकिस्तान विमान में यात्री कुछ ऐसा करने लगा जिसके बाद यात्री तो शौक्ड हो गए साथ में एर होस्टेस और विमान के जितने भी क्रू मेंबर थे वो भी हैरान रह गए कपल इस तरह अपने काम में मगन हो गया कि उसको आसपास क्या है कौन बैठा है कुछ भी होश नहीं था तो येर होस्टेस भी शरम खाके उन्हें कंबल दे दी कि भाई तुम करो लेकिन ये कोई बाहर ना देखे जी हाँ अब जो खबर सामने आई उसे सुनने के बाद आप कह कि ये समभाई पाकिस्तान के विमान में ही हो सकता है जी हाँ पाकिस्तान के एक यात्री विमान से चौका देने वाली खबर सामने आई है पाकिस्तान के कराची शहर से इसलामाबाद जार है एक कपल प्रेम में इतना जादा डूप किया कि बीच हवा में ही किस करने लगा प पाकिस्तानी अकबार एक्स्प्रेस ट्रीबेंट के मुताबी 20 माई को एयर एविल्यू कमपनी के पिये 200 उडान ने ये शर्मनाग घटना हुई है यात्रियों को दावा है कि चौथी सीट में बैठे कपल ने पहले किस करना शुरू के इसके बाद वहां बैठे दूसरे यात्रियों ने एयर हॉस्टेस से अनरोध किया कि इस कपल का श्टील हरकते करने से रोके एयर हॉस्टेस के अपील पर भी कपल ने ध्यान नहीं दिया वो इस तरह मगन हो गए थे इसके बाद एयर होस्टेज ने थकार कर इस कपल को एक कमबल दे दिया ताकि वो इसके अंदर अपने अश्टीलता करें यात्रों ने बताया कि उन्होंने भी इस कपल को रोकने का प्रयास किया लेकिन वो दोनों भड़ा कुठे कपल ने कहा आप कौन होते हैं हम मैं बताने वाले इस प्रेइन में सवार वकील बिलाल फारुक आलबी ने कहा कि उन्होंने सिविल एवेशियन ऑथोर्टी के पास शिकायट दर्च कराई है उन्होंने कहा है कि एल लाइन में इस कपल को रोकने के लिए कोई कारवाई नहीं की माबली की जान शुरू हो गई इस घटना से पाकिस्तान सोचल मीडिया में काफी गुस्सा देखा जा रहा है और लोग पाकिस्तान की जम कर किरकिरी उड़ा रहें झाल झाल